नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
कृषि बिल को लेकर जारी घमासान के बीच केंद्र को मामला सुलझने की उम्मीद, कैलाश चौधरी बोले, हमें उम्मीद है कि कल होने वाली बैठक में समाधान तक पहुंच सकेंगे। जी हां, कृषि बिल को लेकर किसानों का विरोध प्रदर्शन राजधानी Delhi में जारी है। वैसे किसानों के आंदोलन को 32 दिन पूरे हो चुके हैं, लेकिन इस मामले का हल अभी तक नहीं निकल सका है। बातचीत के लिए मंगलवार सुबह 11 बजे किसानों में बातचीत का समय दिया है। इस मामले पर आलम यह है कि बयानबाजी खत्म नहीं हो रही है। इसी बीच मोदी सरकार को उम्मीद है कि किसानों के मामले का हल जल्द ही निकल जाएगा। केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने एक बयान में कहा कि हमें उम्मीद है कि कल होने वाली बैठक में समाधान तक पहुंच सकेंगे। समाचार एजेंसी से बातचीत में कैलाश चौधरी ने कहा कि हम आशावान हैं कि कल की बैठक में सफलता मिलेगी और हम एक समाधान तक पहुंच सकेंगे। अगर वो किसान के चश्मे से देखेंगे तो सफल परिणाम आएगा, लेकिन राजनीतिक चश्मे से सफलता शायद न मिल सके। ये कानून किसानों को आज़ादी देने वाले हैं। Delhi को मिली पहली ड्राइवरलेस मेट्रो की सौगात, PM Modi बोले 2025 तक 25 शहरों में मेट्रो चलाने का लक्ष्य। जी हां, देश को बिना ड्राइवर के चलने वाली पहली मेट्रो की सौगात मिल गई है। प्रधानमंत्री narendra modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Delhi मेट्रो की मजेंटा लाइन पर देश की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस कार्यक्रम में Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी शामिल हुए। ड्राइवरलेस मेट्रो को हरी झंडी दिखाते हुए PM Modi ने कहा कि देश में 2025 तक करीब 25 शहरों में मेट्रो चलाने का प्लान है। पहले चरण में ड्राइवरलेस मेट्रो मजेंटा लाइन पर जनकपुरी पश्चिम से नोएडा के बॉटनिकल गार्डन मेट्रो स्टेशन तक दौड़ेगी, जिसे बाद में आगे भी बढ़ाया जाएगा। PM Modi ने कहा कि Delhi में मेट्रो की चर्चा बरसों तक चली, लेकिन पहली मेट्रो अटल जी के प्रयासों से चली। PM Modi ने कहा कि आज नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड से भी मेट्रो जुड़ रही है। पिछले साल अहमदाबाद से इसकी शुरुआत हुई थी। आज इसका विस्तार Delhi मेट्रो की एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर हो रहा है। सीएम नीतीश कुमार का बड़ा बयान, बोले मुझे सीएम बनने की इच्छा नहीं थी, बीजेपी अपना मुख्यमंत्री बना सकती है। जी हां, बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने अपने एक बड़े बयान में कहा कि मुझे मुख्यमंत्री बनने की इच्छा नहीं थी। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि मेरी मुख्यमंत्री बनने की कोई इच्छा नहीं थी। मैंने कहा था कि जनता ने अपना जनादेश दिया है और किसी को भी मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। बीजेपी अपना मुख्यमंत्री बना सकती है। नीतीश कुमार के इस बयान ने बिहार की राजनीति में हलचल मचा दी है।
सीएम नीतीश ने कहा कि मुख्यमंत्री बीजेपी का हो तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मुझे किसी पद का मोह नहीं है। इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जेडीयू अध्यक्ष का पद त्याग दिया और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव आरसीपी सिंह को पार्टी का नया अध्यक्ष बनाने की घोषणा कर दी। इसके बाद से ही विपक्ष इस मुद्दे को भी सियासत का खेल बता रही है। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने किया किसानों का समर्थन, कहा कृषि कानूनों को वापस लिया जाए। जी हां, केंद्र की मोदी सरकार द्वारा लाए गए नए कृषि कानूनों का विरोध लगातार किसानों की तरफ से किया जा रहा है। किसान पिछले 33 दिनों से कानून के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। हालांकि मामले का हल निकालने की कवायद एक बार दोनों तरफ से शुरू हो गई है। इसी बीच विपक्ष फिर से केंद्र सरकार पर हमलावर नजर आ रहा है। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने किसानों का समर्थन करते हुए कहा कि कृषि कानूनों को वापस लिया जाए। कृषि कानूनों को लेकर कांग्रेस सहित पूरा विपक्ष लगातार मोदी सरकार पर हमलावर है। इसी कड़ी में ममता बनर्जी ने भी किसानों का समर्थन करते हुए कृषि बिलों को वापस लेने की मांग की है। योगी सरकार का बड़ा फैसला, उत्तर प्रदेश के ग्रामीण इलाकों में लगेगी फैक्ट्री, मिलेगा रोजगार। जी हां, UP के गांव में भी युवाओं को रोजगार देने की कवायद योगी सरकार ने शुरू की है। इसके लिए सरकार ने कृषि भूमि को गैर कृषि भूमि घोषित करने के लिए वर्षों से लागू एक अव्यावहारिक कानून को एक झटके में खत्म कर दिया। अब प्रदेश में कृषि भूमि को गैर कृषि भूमि घोषित करने के लिए चार दीवारी की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है। मुख्यमंत्री जहां युवाओं को उद्यमी बनाने के लिए एक बड़ा अभियान शुरू कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने इस एक कानून को खत्म हो जाने से अब राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में बड़ी संख्या में युवा आसानी से अपनी फैक्ट्री स्थापित करके लोगों को रोजगार मुहैया करा सकेंगे। इस कानून के खत्म होने से प्रदेश के औद्योगिकीकरण में तेजी आएगी। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिहाज से भी यह एक सकारात्मक कदम माना जा रहा है।